प्यारे मित्रों, कैसे हैं आप सभी लोग? Good evening. Vanshika online classes में आपका स्वागत है। मैं लाया हूं आपके लिए एसएससी, पीसीएस, मंडी परिषद, आरओ आरओ आदि के लिए जीएस के क्वेश्चन, ज्योग्राफी के क्वेश्चन हैं। पहला प्रश्न है मित्रों, अरब सागर में गिरने वाली नदी कौन सी है? ऑप्शन में तो दूसरा ऑप्शन सही है, ताप्ती नदी। ताप्ती नदी अरब सागर में गिरने वाली नदी है। ताप्ती नदी का जो उद्गम है वो सतपुड़ा श्रेणी के दक्षिण में मध्य प्रदेश के बैतूल जिले में स्थित है और यह अरब सागर में गिरती है। इसकी प्रमुख सहायक पूर्ण नदी है महानदी। छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले में सिहावा के निकट से निकलती है। इस नदी को उड़ीसा का शोक भी कहा जाता है। गोदावरी नदी भारत की सबसे बड़ी नदी है। यह बंगाल की खाड़ी में गिरती है। कृष्णा नदी महाबलेश्वर के निकट पश्चिमी घाटों से निकलती है। भारत का प्राचीनतम पर्वत कौन सा है? अरावली पर्वत है प्राचीनतम पर्वत। अरावली पर्वत भारत का ही नहीं बल्कि विश्व का प्राचीनतम पर्वत है। इसका भारत के उत्तर पश्चिमी भाग पर उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम दिशा में विस्तार पाया जाता है। इसकी सर्वोच्च चोटी माउंट आबू 1722 मीटर है। ये पर्वत अपरदन और अनाच्छादन के कारण घिस पिटकर काफ़ी नीची हो गई हैं। इसका निर्माण कैलिडोनियन युग में हुआ। तीसरा प्रश्न है मित्रों, पृथ्वी अपनी धुरी पर कितनी झुकी है? पृथ्वी जो है दीर्घवृत्तीय धुरी से 23.5 डिग्री पर झुकी है, अपने अक्ष से साढ़े तेईस अंश झुकी है। इस झुके हुए अक्ष के सहारे ही पृथ्वी अपनी धुरी पर लगभग 1000 मील प्रति घंटे की गति से चक्कर लगाती है। अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने में पृथ्वी को लगभग 24 घंटे का समय लगता है। सूर्य के चारों ओर परिक्रमण के दौरान पृथ्वी अपनी कक्षा में तीन सौ पैंसठ बार घूमती है। इस प्रकार पृथ्वी का एक वर्ष लगभग तीन सौ पैंसठ पॉइंट दो छः दिन लंबा होता है। पृथ्वी के परिक्रमण के दौरान इसके धुरी में झुकाव होता है, जिसके कारण ही ग्रह की सतही पर मौसमी विविधताएं या ऋतुएं पाई जाती हैं। पृथ्वी और चंद्रमा के बीच गुरुत्वाकर्षण के कारण समुद्र में ज्वार भाटे आते हैं। यह पृथ्वी को इसकी अपनी अक्ष पर स्थिर रखता है तथा इसकी परिक्रमण को धीमे कर देता है। ठीक है दोस्तों, चौथा प्रश्न है, भारत के कुल क्षेत्रफल में वनों का क्षेत्रफल कितना है? 24.4%। 12 फरवरी 2018 को केंद्रीय वन, पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मं-, परिवर्तन मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने पंद्रहवीं भारत वन स्थिति रिपोर्ट आईएसएफआर 2017 जारी की। इस रिपोर्ट के अनुसार वन क्षेत्र के मामले में भारत विश्व के शीर्ष 10 देशों में शामिल है। भारत के भूभाग का 24.4% हिस्सा वनों और पेड़ों से घिरा है।
<coughs> जबकि विश्व के कुल भूभाग का केवल 2.4 प्रतिशत ही है ये। आईएसएफआर 2017 के अनुसार देश में वन और वृक्षावरण की स्थिति में वर्ष 2015 की तुलना में 8021 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है। यह वृद्धि एक दशमलव एक चार प्रतिशत की है। <coughs> इसमें 6778 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि वन क्षेत्रों में हुई है। बहुत ज़्यादा डिटेल है दोस्तों। पांचवा प्रश्न है मित्रों, अफ्रीका की कौन सी नदी मकर रेखा को दो बार काटती है? लिम्पोजी। अफ्रीका की लिम्पोजी नदी मकर रेखा को दो बार काटती है। अफ्रीका की प्रमुख नदियों में ली, कांगो, जाम्बेजी, ऑरेंज आदि प्रमुख हैं। अपने घुमाव के कारण यह दो बार काटती है। कांगो नदी विषुवत रेखा को दो बार काटती है, जिसका कारण कांगो गणराज्य का विषुवत रेखा पर स्थित होना है। छठा प्रश्न है मित्रों, संयुक्त राज्य अमेरिका में किस क्षेत्र को टार्नेडो एली कहा जाता है? मिसिसिपी मैदान को। मिसिसिपी मैदान <clears throat> America में स्थित है। यह संयुक्त राज्य अमेरिका का ही नहीं बल्कि पूरे उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का मैदानी, बड़ा मैदानी क्षेत्र है। सातवां प्रश्न मित्रों, बरमूडा त्रिभुज कहाँ स्थित है? यह पश्चिमी उत्तरी अटलांटिक महासागर में स्थित है। बरमूडा त्रिभुज या बरमूडा त्रिकोण उत्तर पश्चिम अटलांटिक महासागर का एक क्षेत्र है, जिसमें कुछ विमान और सतही त्रुटि या प्रकृति के कृत्यों की सीमाओं के परे है। कुछ व्यक्तियों की मान्यताओं के अनुसार यह एक ऐसा रहस्यमय क्षेत्र है जहां पर वायुयान और जलयान रहस्यमय रूप से लापता होते हैं। उन्नीस सौ चौंसठ में एक पत्रिका ने इस क्षेत्र को बरमूडा त्रिभुज का नाम दिया था। आठवें प्रश्न पे आते हैं मित्रों, दो ग्रह जिनके उपग्रह नहीं हैं, ऑप्शन में कौन से हैं? बुध और शुक्र। बुध और शुक्र, इनके कोई उपग्रह नहीं। शुक्र बुध की अपेक्षा या सभी ग्रहों की अपेक्षा सबसे अधिक गर्म है, क्योंकि इस पर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा है। सर्वाधिक उपग्रह बृहस्पति के हैं तिरसठ, इसके बाद शनि का स्थान है बासठ। नवा प्रश्न है मित्रों, भारत, भारत में कौन सा जनगणना वर्ष जनसंख्या के विभाजन का वर्ष कहा जाता है? 1921 कहा जाता है। 19वीं शताब्दी के शुरुआती दशकों में भारत की जनसंख्या की वृद्धि धीमी रही। 1911 और 1921 के मध्य यह ऋणात्मक थी, जिसका मुख्य कारण महामारियों का फैलना, अकाल पड़ना, द्वितीय विश्व का होना, इन सब कारणों से भारत की जनसंख्या में 77 लाख की कमी आई। लेकिन वर्तमान में भारत चीन के बाद दुन-, दुनिया का दूसरा सबसे अधिक आबादी वाला देश है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की आबादी 1.21 अरब है। पिछले तिरानवे सालों में 1921 के बाद से हमारी आबादी लगातार बढ़ रही है। 1901 के बाद के इतिहास में सिर्फ 1911 और 2021 के बीच का दशक ही ऐसा समय था जब भारत की आबादी घटी। 1921 के बाद से भारत की आबादी बढ़ती चली गई।
इसी वजह से 1921 के साल को the great divide कहा जाता है। लेकिन इसके बाद हमारी जनसंख्या लगातार बढ़ती चली गई। इसमें सिर्फ बंगाल में अकाल और भारत से पाकिस्तान अलग होने की वजह से 1941 से उन्नीस सौ इक्यावन के बीच जनसंख्या में थोड़ी कमी दर्ज की गई। दसवां प्रश्न है मित्रों, भारत का मानक समय कहाँ से लिया गया है? यह इलाहाबाद नैनी से लिया गया है। भारतीय मानक समय के लिए बयासी पॉइंट तीन जीरो मिनट पूर्वी देशांतर को आधार बनाया गया है, जो कि इलाहाबाद नैनी से होकर गुजरती है। भारतीय मानक समय आईएसटी और ग्रीनविच माध्य समय जीएमटी में पाँच पॉइंट तीन जीरो घंटे का अंतर है, साढ़े पाँच घंटे का अंतर है। ग्रीनविच से साढ़े पाँच घंटे आगे है, अर्थात ग्रीनविच पर सुबह छः बजने पर भारत में साढ़े ग्यारह बजे दोपहर बज रहे होंगे। प्रत्येक देशांतर के अंतर पर चार मिनट का अंतर हो जाता है। ग्यारहवां प्रश्न है मित्रों, ब्लैक होल की जानकारी सर्वप्रथम किस किसने दी? एस चंद्रशेखर जी ने दी। ब्लैक होल एक ऐसा खगोलीय क्षेत्र है जिसका गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र इतना शक्तिशाली है कि प्रकाश सहित कुछ भी इसके खिंचाव से बच नहीं सकता। भारतीय अमेरिकी खगोलविद सुब्रमण्यम चंद्रशेखर चंद्रशेखर सीमा के सिद्धांत का प्रतिपादन करने हेतु प्रसिद्ध हैं। इस सिद्धांत के अनुसार सफ़ेद बौने तारे एक निश्चित द्रव्यमान प्राप्त करने के बाद अपने भार में और अधिक वृद्धि नहीं कर सकते हैं और अंततः वे ब्लैक होल कृष्ण छिद्र बन जाते हैं। बारहवां प्रश्न है मित्रों, किस ग्रह को पृथ्वी के जुड़वा ग्रह के नाम से जाना जाता है? शुक्र को। शुक्र सूर्य से निकटवर्ती दूसरा ग्रह है। यह सूर्य की परिक्रमा 225 दिनों में पूरी करता है। यह पृथ्वी के सर्वाधिक निकट स्थित है। इसका द्रव्यमान व आकार पृथ्वी के समान है, इसलिए इसे पृथ्वी का जुड़वा ग्रह भी कहते हैं। शुक्र ग्रह को पृथ्वी की बहन ग्रह भी कहा जाता है। यह सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह है। इसे सुबह का तारा और शाम का तारा भी कहते हैं। इसे प्यार एवं सुंदरता की देवी भी कहा जाता है। तेरहवां प्रश्न है मित्रों, ग्लोब पर दो स्थानों के बीच न्यूनतम दूरी कितनी होती है? न्यूनतम दूरी कितने अक्षांश पर होती है? दूसरा ऑप्शन सही है, 45 अंश दक्षिणी अक्षांश पर। ग्लोब पर दो स्थानों के बीच न्यूनतम दूरी प्रधान देशांतर पर होती है। प्रधान मध्याह्न रेखा ब्रिटेन के ग्रीनविच से होकर गुजरती है। इसे शून्य अंश देशांतर रेखा भी कहा जाता है। पूर्वी एवं पश्चिमी गोलार्ध की महत्वपूर्ण निर्धारण रेखा होने के कारण यहाँ ग्लोब के दो स्थानों की दूरी न्यूनतम होती है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा 180 डिग्री देशांतर रेखा है, जिसे तिथियों की विभाजन रेखा भी कहा जाता है। प्रशांत महासागर से गुजरने वाली इस अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का आठ बार मुड़ाव हुआ है। 45 अंश उत्तरी एवं 45 अंश दक्षिणी अक्षांश रेखाएं उत्तरी एवं दक्षिणी मध्याह्न रेखाएं हैं। चौदहवां प्रश्न है मित्रों, ओजोन परत किस मंडल में स्थित है? समताप मंडल में स्थित है। ओजोन ओ थ्री एक हल्के नीले रंग की गैस है जो समताप मंडल में पाई जाती है। इसका मुख्य कार्य सूर्य की पराबैंगनी किरणों का अवशोषण करना है। वर्तमान में वायुमंडल में इसकी मात्रा जीरो दशमलव जीरो दो से जीरो दशमलव जीरो सात पी पी एम है, लेकिन तीन हज़ार डिग्री एंगस्ट्राम तक की विकिरणों का अवशोषण करने की क्षमता इस गैस में पाई जाती है। ओजोन के विखंडन से पराबैंगनी किरणें धरती पर आती हैं निर्बाध रूप से, जिसके कारण जीवों तथा वनस्पतियों पर घातक प्रभाव होता है। वस्तुतः समताप मंडल में ओजोन की उपस्थिति L one ratio L two नामक तीन सम स्तरों में होती है। इसमें एल टू सम स्तर की मोटाई सर्वाधिक है। मानव जनित ओजोन विखंडन का वैज्ञानिक अध्ययन सन 1970 में प्रारंभ किया गया था, लेकिन ओजोन की गत्यात्मक संकल्पना की सर्वप्रथम व्याख्या चैपमैन ने सन 1930 में की थी। चैपमैन के अनुसार ओजोन के अणुओं का विखंडन ब्रह्मांडीय विकिरणों के प्रभाव से होता है, जिसके फलस्वरूप ऑक्सीजन के परमाणु विमुक्त होते हैं। पंद्रहवां प्रश्न है मित्रों, भारत का सर्वाधिक नगरीकृत राज्य कौन सा है? गोवा। गोवा की कुल जनसंख्या का उनचास पॉइंट सात सात प्रतिशत जनसंख्या नगरीय है। इसके बाद मिजोरम साढ़े उनचास प्रतिशत, तमिलनाडु तैंतालीस पॉइंट आठ छः प्रतिशत तथा महाराष्ट्र बयालीस पॉइंट चार प्रतिशत का स्थान। जनगणना वर्ष 2001 के अनुसार सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाले राज्य महाराष्ट्र, यूपी, तमिलनाडु हैं। वर्ष 2001 के अनुसार। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार गोवा की कुल जनसंख्या का बासठ पॉइंट दो परसेंट जनसंख्या नगरीय है। वह दूसरे स्थान पर मिजोरम बावन पॉइंट एक प्रतिशत तथा तीसरे स्थान पर तमिलनाडु अड़तालीस पॉइंट चार पाँच प्रतिशत तथा चतुर्थ स्थान पर केवल सैंतालीस पॉइंट सात दो प्रतिशत है। ऋतु प्रवास किसे कहते हैं दोस्तों? ऋतु प्रवास जो है भोटिया को कहते हैं। भोटिया उत्तराखंड के अल्मोड़ा, चमोली, पिथौरागढ़ और उत्तरकाशी क्षेत्र में पाए जाने वाली मंगोल प्रजाति की जनजाति है। भोटिया जनजाति ऋतु प्रवास के लिए प्रसिद्ध है। ये लोग अपने पशुओं को चराने चराने के लिए ग्रीष्म ऋतु में अधिक ऊंचे स्थानों पर ले जाते हैं तथा शीत ऋतु में घाटियों में उतर जाते हैं। थारू ये नैनीताल से लेकर गोरखपुर एवं तराई क्षेत्र में रहते हैं एवं किरात वंश की हैं। जौनसारी उत्तराखंड की सबसे बड़ी जनजाति है। सत्रहवां प्रश्न मित्रों, हजीरा उर्वरक कारखाना किस पर आधारित है? प्राकृतिक गैस पर। इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइजर्स कोऑपरेटिव IFFCO सहकारी क्षेत्र का एकमात्र प्रतिष्ठान है। इसके अंतर्गत गुजरात में कलोल तथा कांडला में, उत्तर प्रदेश में फूलपुर तथा आंवला यूरिया संयंत्र स्थापित है। हजीरा विजयपुर जगदीशपुर गैस पाइपलाइन से प्राप्त गैस से चलने वाले उर्वरक कारखाने इस प्रकार हैं। हजीरा विजयपुर जगदीशपुर आंवला गड़ेपन राजस्थान में है। बबराला शाहजहांपुर प्रमुख हैं।
लास्ट प्रश्न है मित्रों, तकला मकान मरुस्थल किस देश में स्थित है? चीन में। ऐसा क्षेत्र जहां औसत वार्षिक वर्षण 25 सेंटीमीटर से कम होता है मरुस्थल की श्रेणी में आता है। तकला मकान मरुस्थल मध्य एशिया के झिजियांग यूगर स्वतंत्र क्षेत्र चीन में विस्तारित है। यह दक्षिण में कुनलुन पर्वत तथा पश्चिमी उत्तर में पामीर एवं तियानशान पर्वत से घिरा है। दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो कृपया सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें।